दोस्तों फोर एस डेवलपर का Affordable project Sohna के अंदर है ना लाइव हो गए हैं। इससे पहले मैंने एक वीडियो बनाई थी जिसमें मैंने ड्रोन से प्रॉपर साइट विजिट और आसपास की लोकेशन प्रॉपर क्लियर समझाया था। आपने अगर वो वीडियो नहीं देखी है तो वो ज़रूर देख लें, लोकेशन आपको समझ में आ जाएगी। उसके बाद का जो प्रोसेस है वो आज मैं यहाँ पे बताने वाला हूँ। आपको कितनी यूनिट मिलेंगी, कितनी कार पार्किंग होगी, कितनी टू व्हीलर की कार पार्किंग होगी, कैसे अप्लाई करना है, कहाँ थ्री भी आपकी थर्ड प्रेफरेंस फोर्थ प्रेफरेंस की एफिडेविट मिलेगी, कैसे कैसे प्रोसेस करना है, तो पूरा तरीके से आज इस वीडियो में क्लियर करेंगे। तो ये प्रोसेस वैसे सभी वीडियो अफोर्डेबल में लागू होता है, फिर भी अगर आप नहीं जानते कि अफोर्डेबल आप भरना चाहिए नहीं भरना चाहिए तो चैनल में बहुत सारी वीडियो है। थर्ड प्रेफरेंस की वीडियो किन लोगों को भरनी है, फोर्थ प्रेफरेंस की वीडियो सॉरी एफिडेविट किन लोगों को भरनी है, तो वीडियो आपको डिस्क्रिप्शन में या आप चैनल में एक बार प्लेलिस्ट में जा सकते हैं। प्लेलिस्ट में हमारी अफोर्डेबल हाउसिंग पॉलिसी के रिगार्डिंग सारी अफोर्डेबल की वीडियो मिलेंगे। तो वीडियो को शुरू करते हैं। सबसे पहले अपने साइट विजिट की वीडियो देखनी है जो पहले हम बना चुके हैं फोर एस की, तो उसमें आपको लोकेशन बन जाएगी, आ, समझ में आ जाएगी। फिर आपकी RIQUIREMENT बनती है कि हाँ जी अब अप्लाई करना, तो आपने गूगल खोल लेना है, ठीक है। गूगल खोलने के बाद यहाँ पे आपने डालना है T C P Haryana dot G O V dot in, ठीक है। ये वेबसाइट अगर आप गूगल में डालोगे, डालने के बाद कुछ इस तरीके का जो विंडो है वो ओपन हो जाएगी। विंडो ओपन होने के बाद राइट साइड में ये वाला जो कॉलम आप देख रहे हैं, यहाँ पे जाके आपने क्लिक करना है। इसमें क्या है, apply online for e draw application for allotment of dwelling unit under various, ये पॉलिसी है डेट फाइव सेवन दो हज़ार उन्नीस, क्योंकि 2019 में ना इसको थोड़ा सा मॉडिफाई किया गया था पॉलिसी को, ठीक है। उसके बाद ये यहाँ पे आप क्लिक करने के बाद कुछ इस तरीके की विंडो आपको ओपन होगी, जहाँ पे आपको जितने भी लाइव अफोर्डेबल हैं वो नज़र आ जाएंगे, ठीक है। लाइव अफोर्डेबल से पहले आपने क्या करना है, इधर नहीं जाना है। उसके लिए पहले अगर आपने रजिस्ट्रेशन नहीं किया है तो पहले यूजर रजिस्ट्रेशन कर लीजिए, उसके बाद इसको लॉगिन कर लीजिए अपने यूजर आईडी और पासवर्ड के बाद। कई बार ये बड़ी परेशानी कर देती है वेबसाइट, आप बार बार लॉगिन करते लेकिन लॉगिन नहीं हो पाता, रॉन्ग पासवर्ड बताता रहता है। तो कई बार साइट के ऊपर ज़्यादा ट्रैफिक होने की वजह से ये हैंग हो जाती है, तो बार बार ट्राई करते रहिए, लॉगिन कर लें, ठीक है। अब हम बात करते हैं Project की कि Project में डिटेल कैसे वो करनी है। इसमें अगर हम देखें कि भाई जो स्टार्टिंग की डेट है कि ये कब से स्टार्ट हो गया है, ये है फोर एस का Sohna Sector 36, Project का नाम है Aster Avenue।
ऑनलाइन एप्लीकेशन स्टार्ट डेट है सत्रह तारीख ग्यारह ग्यारहवा महीना, यानी इसी सत्रह तारीख को। आज तारीख हो गई है सो पंद्रह। तो ये वीडियो थोड़ी ही पहले आ रही है आपसे। तो सत्रह तारीख से इसकी ऑनलाइन एप्लीकेशन की जो डेट है वो स्टार्ट हो जाएगी। ऑनलाइन एप्लीकेशन एंड डेट है तीन बारह, यानी तीन दिसंबर को रात के बारह बजे ये बंद हो जाएगा। ठीक है, अब इससे पहले हमने ये सारी चीज़ें देख ली। अब हम देखेंगे Project की डिटेल क्या है। तो सबसे पहले हम डिटेल ऑफ ड्रॉ देखेंगे कि इसका ड्रॉ कब होगा। तो ये Project का प्रॉपर है, आ, क्या है, फोर एस का है, लाइसेंस नंबर प्रॉपर दिया हुआ है। अच्छा, डेवलपर का नाम इसमें हो गया, ठीक है, इनका एड्रेस इनका हो गया। उसके बाद Project का नाम है Aster Avenue 36, ठीक है। और उसके बाद इसमें देखते हैं टोटल साइट कितनी है, 7.20 का यहाँ पे टोटल लैंड पार्सल है। RERA registration one zero four of two thousand twenty four है। उसके बाद इसमें मेन चीज़ है कि बिल्डिंग प्लान कब अप्रूवल हुआ था, नाइन सेवन दो हज़ार चौबीस को। रेरा रजिस्ट्रेशन डेट है ten ten two two thousand twenty four को। स्टार्ट हो जाएगा सत्रह ग्यारह को और एंड हो जाएगा तीन बारह को। पेमेंट स्टार्ट हो जाएगी सत्रह नवंबर को, पेमेंट एंड हो जाएगी एक दिसंबर को। Project तीन दिसंबर को क्लोज हो रहा है, लेकिन पेमेंट एंड हो जाएगी एक दिसंबर को। प्रपोज ड्रॉ डेट है चौबीस दिसंबर को इसका ड्रॉ हो जाएगा, ठीक है। ऑनलाइन भरना है, सारी चीज़ें आपने चेक करके। उसके बाद इसमें प्राइस वगैरह हम चेक करते हैं। आपको कहीं जाने की ज़रूरत नहीं है, सब कुछ इसी साइट के ऊपर होता है, ऑनलाइन जा सकते हैं। अब हम ले लेआउट को देखते हैं, जैसे कि थ्री बी एच के है। Three B H K type one में नॉर्मल जनरल यूनिट है, थ्री सेवेंटी एट यूनिट है, जिसमें कारपेट एरिया है six forty four point six four five. Sohna में जो रेट है वो चार हज़ार पाँच सौ रुपये पर स्क्वायर फीट कारपेट का एरिया है। बैल्कनी का जो साइज है one seventy six point nine three eight square feet की है। बैल्कनी का जो रेट होगा वो बारह सौ रुपये पर स्क्वायर फीट का होगा बैल्कनी का, लेकिन बैल्कनी में जो पैसा देना होता है वो हंड्रेड तक जाता है। डिपॉजिट अमाउंट यानी अभी जो पाँच परसेंट की जो आप पेमेंट करेंगे, जो पाँच परसेंट की पेमेंट अभी ऑनलाइन करते हुए वो एक लाख पैंतालीस हज़ार पैंतालीस रुपये आपने यहाँ पूरा पे करना है, पैसे में करना हो सकता है आप प्रॉपर डालें, छियालीस रुपये डाल सकते हो। उसके बाद रजिस्ट्रेशन फी फीस होती है वो है पाँच सौ नब्बे रुपये आपको देनी ही देनी पड़ेगी। मान लीजिए आपका ड्रॉ में पैसा आ, नहीं निकला तो ये तो हंड्रेड परसेंट आपका रिफंड हो जाएगी, ये वाली फीस रिफंड नहीं होती, ठीक है। उसके बाद प्रॉपर्टी की डिटेल है तो यहाँ क्लिक कर लेना कि ये जो है ये कौन कौन से फ्लोर के ऊपर यूनिट है, तो यूनिट डिटेल हो मिल जाएगी। दूसरा है थ्री बी एच के है, टाइप टू है, स्टडी रूम नहीं है। नॉर्मल जो यूनिट है वो टू नाइन्टी टू यूनिट है इसमें इसमें कारपेट एरिया 645, रेट वही चार हज़ार पाँच सौ का, एक सौ चौबीस स्क्वायर फीट की बालकनी है, बारह सौ रुपये का बालकनी का रेट है आपका। इसमें बुकिंग अमाउंट देना है एक लाख पैंतालीस हज़ार एक सौ छियालीस पॉइंट एट थ्री पैसा आपने देना है। रजिस्ट्रेशन फीस वही पाँच सौ नब्बे और इसकी डिटेल आपको यहाँ मिलेगी टावर की। तीसरा थ्री बी एच के है type one A, M Q unit है ये, यानी इसमें एम क्यू से देना, ये जनरल में नहीं निकलेंगी। तो इसमें सोलह यूनिट है, सिक्स फोर्टी फोर का कारपेट है, पैंतालीस सौ है, पाँच सौ नब्बे का इसमें जो बैल्कनी का एरिया है। ये नीचे की यूनिटें हैं। मैंने एक वीडियो बनाई थी अफोर्डेबल की, भाई जो नीचे की जो यूनिट होती है ना उसमें पूरे टावर का गंदगी ही पड़ती है। आप एच सी बी एस का अफोर्डेबल जाके देख लेना। बारह सौ आपका जो बैल्कनी का है रेट वो लगेगा। एक लाख पैंतालीस हज़ार जीरो फोर फाइव रुपीज़ आपने पे करना है। ये एम क्यू यूनिट चेक करनी है तो इसके ऊपर क्लिक कर लेना, आपको एम क्यू यूनिट नज़र आ जाएंगी। Three B H K type one B M Q unit है, ये भी छः यूनिट है, ये पैसे से खरीदी जाएंगी। मैंने एम क्यू का प्रोसेस बताया था, वीडियो डली हुई है। सिक्स फोर्टी फोर कारपेट एरिया, पैंतालीस सौ रुपये का रेट है, नाइन सेवेंटी फाइव की बालकनी आपको मिलेगी और आपको बारह सौ स्क्वायर फीट का, और ये वाला रेट आपने बुकिंग का देना है। उसके बाद ये वाला जो है रजिस्ट्रेशन, जो आपकी रजिस्ट्रेशन जो फीस होती है वो है। उसके बाद टाइप नंबर फाइव आता है थ्री बी एच के। इसको ध्यान से देखना, टू ए इसका टाइप है, तेरह यूनिट एम क्यू की है इसमें, यानी तेरह यूनिट ही आप आ, पैसे से खरीद सकते हैं। उसके बाद जो तीन यूनिट बची वो आप, आप जनरल में अप्लाई कर सकते हैं इसकी एम क्यू की, ठीक है। तो टोटल सोलह यूनिट है। सिक्स फोर्टी फाइव कारपेट, पैंतालीस सौ का rate, four nine seventy five seventy nine balcony, बारह सौ का रेट है, एक लाख पैंतालीस हज़ार एक सौ चालीस रुपये देना है। ये वो है, ये आपकी डिटेल है, ठीक है। ये तो आपको यूनिट पता चल गई, कारपेट एरिया पता चल गई। अब थोड़ा सा और आगे का प्रोसेस समझते हैं। अब आ यहाँ पे है सारी डिटेल इस प्रोजेक्ट की, ब्रोशर यहाँ पे है, लेआउट यहाँ पे है, आपको जो आपको भरनी होती है पीडीएफ, सॉरी एफिडेविट, एफिडेविट थर्ड और फोर्थ दोनों इसी के अंदर है। तो सबसे पहले हम ये देखते हैं कि स्कीम ब्रोशर इसके अंदर एफिडेविट हो सकती, मिल सकती, तो इसको हम डाउनलोड करेंगे, ठीक है। तो इसके अंदर देखते हैं कि ये क्या मिलता है। ये एफिडेविट ही मिली हमें, और ये है फोर्थ प्रेफरेंस की, ठीक है। फोर्थ प्रेफरेंस की एफिडेविट में आपने क्या डालना है, दस रुपये की नोटरी करानी है आपने, इसको प्रिंट करना है, अपना नाम भरना है, आधार नंबर भरना है, आपका सन है या वाइफ है किसके नाम से करते हैं, कितने साल के हैं और कहाँ के रहने वाले हैं, एड्रेस जो आधार कार्ड के ऊपर है वही आपने डालना है। तो ये होगी, इसको प्रिंट निकाल के भर के इसके ऊपर टिकट भी लगवा लो या आप पेपर पे नोटराइज भी करा लो और स्टैंप लगवा लेना है, ठीक है। प्रॉपर अफोर्डेबल का नाम है, यही एफिडेविट आपने भरनी है। अगर आप फोर्थ कैटेगरी के अंदर आते हैं, पहले जो कोई प्रॉपर्टी आपके नाम से है तो आपने आ, वो डिटेल डालनी है सारी, आपके आ, कौन सा प्रोजेक्ट है, क्या है। अगर अफोर्डेबल ग्रुप हाउसिंग है कोई है तो उसका नाम डाल देना है, नेम एड्रेस डेवलपर का, एजेंसी का नाम डाल देना है, उसके नाम से आप किसके नाम से है, कौन सी यूनिट है, अपनी डिटेल डाल देना है, ठीक है। उसके बाद ये सारी चीज़ें भर के आपने यहाँ पे साइन कर देना है आपने, और यहाँ पे साइन करना है। और कहाँ से ये एफिडेविट बनवा रहे हैं, जैसे Gurgaon से बनवा रहे हैं, दिल्ली से बनवा रहे हैं या अदर स्टेट से बना रहे हैं, तो उसका नाम होगा यहाँ पे। अब बनवा रहे हैं आप अदर स्टेट, यूपी, राजस्थान या मुंबई या किसी भी एरिया से, तो यहाँ Gurgaon मत कर देना, यहाँ पे वहीं का करवाना जहाँ आप नोटराइज करा रहे हैं। कौन सी डेट को आपने ये एफिडेविट बनाई थी और कौन से दिन, वो डेट आ जाएगी, अपने साइन करने हैं, इसके फ़ोटो उतार के अपलोड कर देना। अब मान लीजिए आप ज्वाइंट अप्लाई करते हैं तो ज्वाइंट में भी दो एफिडेविट भरी जाएंगी, दो आपको प्रिंट निकालने हैं, तो दोनों नाम से अलग अलग एफिडेविट है वो सबमिट होगी। आधार कार्ड, पैन कार्ड के साथ आपने अपलोड कर। ये थी फोर्थ की है पहले वाले में। सेकंड वाले में हो सकता है थर्ड प्रेफरेंस की एफिडेविट हमें दे, जैसे अपना वही दस रुपये की है, नाम, एड्रेस, रेजिडेंट जो भी एड्रेस है आपका आधार कार्ड के ऊपर वो भरना है। उसके बाद आपने क्या करने हैं, साइन यहाँ पे, यहाँ पे साइन, यहाँ पे वो डेट जो आप नोटराइज कराने हैं। इसमें भी वैसे ही है, अगर आप ज्वाइंट भर रहे हैं हस्बैंड वाइफ के नाम से तो एक एफिडेविट हस्बैंड की, एक एफिडेविट आपकी वाइफ के नाम से यहाँ पे जाएगी और सबमिट कर दो। इसके अंदर सारे लेआउट हैं, टोटली लेआउट आप चेक कर सकते हैं ओपन करके। हम ब्रोशर को समझते हैं और ब्रोशर की कोशिश करते हैं कि आपको ये सारी चीज़ें एक बार दोबारा से मैं रिपीट करवा दूं। ये बाकी चीज़ें आप खुद एक बार डाउनलोड करके चेक कर लेना, लेआउट अपनी RIQUIREMENT के हिसाब से कौन सी चीज़ें आपको ठीक लगती है, कौन सी RIQUIREMENT है, कौन से साइज़ के अंदर जाना है, तो उसके हिसाब से आप ट्राई कर लेना। तो ये साइट का लेआउट है। अब यहाँ से ये है Sohna रोड, ठीक है, ये Sohna रोड है। यहाँ पे DMIC है और आप इधर Gurgaon की तरफ से ऐसे आते हैं DMIC के नीचे से। आपने ना टोल के बाद सर्विस लाइन लेना है, तब इस प्रोजेक्ट पे पहुंचोगे, ऊपर से नहीं आना। तो यहाँ से ये मेन एंट्री होगी इसकी। ये फ्रंट में आपका जो है कमर्शियल एरिया है, ये कमर्शियल टू है यहाँ पे। उसके बाद ये इधर रेजिडेंशियल टावर है, ये पूरी बाउंड्री है इसकी प्रोजेक्ट की, ऐसे ये पूरी बाउंड्री ऐसे आ जाती है। फिर कुछ पार्ट इनका यहाँ पे है, ठीक है। तो ये ऐसे प्रोजेक्ट है। अब टावर वाइज बात करते हैं। टावर जी है वो है सत्रह फ्लोर का, टावर एफ है वो भी सत्रह फ्लोर का है, टावर ई है वो ट्वेंटी फाइव फ्लोर का है, टावर ए है वो ट्वेंटी फाइव है, टावर बी ट्वेंटी फाइव है, टावर सी ट्वेंटी फाइव है, ठीक है। कौन कौन से टावर में कितने बी एच के हैं वो भी सारी चीज़ें डिस्कस करेंगे, ठीक है। इधर ये गार्डन होगा पूरा ग्रीन एरिया, क्योंकि इसके ऊपर से ऐसे ये हाई एक्सटेंशन वायर है, ये ऐसे Project के ऊपर से हाई एक्सटेंशन वायर है, इसलिए इसके नीचे नीचे आप देख रहे हैं कि ये सारा ग्रीन एरिया है, इसलिए इनकी जो हाइट है वो कम रखी गई है, सत्रह फ्लोर की, इसकी भी सत्रह, क्योंकि साइड से ही आपकी हाई एक्सटेंशन वायर है वो जानी है, ठीक है। तो ये पूरा ग्रीन स्पेस रहेगा, इसके नीचे से गार्डन है। बेसमेंट में ये बेसमेंट ये बना रहे हैं, उसका रैंप यहाँ से आपका बेसमेंट के लिए जाएगा। ये भी पूरा ग्रीन एरिया है, गार्डन एरिया आपका यहाँ पे बनेगा। तो ये लेआउट है। इसके साथ में गाड़ियों की पार्किंग है, वो भी मैं आपको बताऊंगा कि टोटल कितनी है। फिर इधर कमर्शियल आ जाता है, ठीक है। इसको थोड़ा जूम करके आपको बताता हूँ। तो यूनिट की बात करते हैं दोस्तों, मैंने जैसे टाइप बताए थे three B H K, tower A में 94 यूनिट है, टावर बी में 95 है, टावर सी में 95 है, टावर डी में 94 है, टावर ई में 95 यूनिट है। जो three B H K type one मैंने लेआउट दिखा था कि टावर ए कहाँ है, टावर बी कहाँ है, टावर सी कहाँ है, टावर डी कहाँ है, टावर ई कहाँ है, तो उनमें ये लेआउट होंगे थ्री बी एच के के। तो टोटल यूनिट है और सेवेंटी थ्री यूनिट है। दूसरा unit number two, three B H K, tower A में सिक्सटी, टावर बी में एटी फाइव, टावर सी में एटी फाइव, टावर डी में सिक्सटी, टावर ई में एटी फाइव, तो टोटल यूनिट है थ्री सेवेंटी एट इस टाइप की। टाइप जो एम क्यू यूनिट थी, टावर ए में चार यूनिट है, टावर बी में चार यूनिट है, टावर सी में चार यूनिट है, टावर डी में चार यूनिट है, टावर ई में चार यूनिट है। मैंने बताया था ना, ये एक फ्लोर पे वो मिलेंगी जो बाहर वाली है, जिनके टेरेस बड़े बड़े हैं, तो वो आपको ये है। तो टोटल यूनिट है ट्वेंटी इन टावरों में। Unit two A three B H K चार यूनिट हैं, ए में चार यूनिट हैं, बी में, सी में, डी में, ई में भी चार चार है, तो टोटल ट्वेंटी यूनिट। यूनिट आपका one B three B H K दो यूनिट, एक यूनिट बी में, एक यूनिट सी में, दो यूनिट डी में, एक यूनिट ई में, तो टोटल सेवन यूनिट आपको यहाँ मिलती है। उसके बाद three B H K, sorry type three है, वन बी एच के कौन कौन से टावर में है, टावर एफ और जी जो सत्रह फ्लोर के हैं, नहीं जो अलग थे बाहर है ना। तो one B H K tower F में दो सौ बाईस है, टावर जी में भी दो सौ बाईस है, तो टोटल चार सौ चौवालीस यूनिट वन बी एच के की है। अगर आप वन बी एच के करना चाहते हैं तो टोटल अगर यूनिट देखें, टावर ए में एक सौ चौंसठ, एक सौ नब्बे, एक सौ नब्बे, एक सौ चौंसठ, एक सौ नब्बे, दो सौ बाईस, दो सौ बाईस, तो टोटल जो Project में जो यूनिट है वो आपकी तेरह सौ बयालीस यूनिट आपको टोटल Project के अंदर मिलती है। अच्छा, प्रपोज स्कूटर स्टिल्ट पार्किंग, ये स्टिल्ट पार्किंग है छह सौ अड़तीस पार्किंग आपको मिलेंगी स्टिल्ट में जो टावर के नीचे है। ओपन पार्किंग रहेंगी सेवन फोर नाइन, ये प्रपोज स्कूटर पार्किंग है ओपन में, ठीक है, जो टावर से बाहर लगेंगे। तो टोटल जो टू व्हीलर पार्किंग अलाउड है वो है तेरह सौ सतासी आपको जो टू व्हीलर की पार्किंग वो मिलेंगी। प्रपोज्ड कार पार्किंग बेसमेंट में, बेसमेंट में 217 ही गाड़ी लग सकती है, ठीक है। प्रपोज्ड कार ओपन 90, तो 90 गाड़ियां बाहर लगेंगी। तो टोटल जो 307 जो पार्किंग होंगी वो होंगी आपकी कार फोर व्हीलर पार्किंग, यानी कार की। परमिशन जो परमिसेबल है कार पार्किंग चार परसेंट कमर्शियल का, ठीक है, तो कमर्शियल में भी कार पार्किंग स्पेस वो दे सकते हैं। Proposed car parking commercial basement 64, यानी 64 जो कार पार्किंग होगी वो कमर्शियल के बेसमेंट में लगेगी। तो ये चीज़ें आपको मोस्टली समझ में आ गई होंगी। बाकी और चीज़ें भी मैं देखता हूँ कुछ काम की होगी तो इसमें हम इसमें तो फिर यही दे रखा है कि कौन से साइज़ का कौन सा कितना एफ ए आर है, कौन से फ्लोर के ऊपर है, तो आप इसको थोड़ा स्टडी कर लेना क्योंकि ये बहुत बड़ा सिस्टम हो जाएगा अगर हम इनको समझने लगे। डेंसिटी की भी बात कर लेते हैं तो टोटल यूनिट है तेरह सौ बयालीस यूनिट है और डेंसिटी मिनिमम सात सौ पचास होनी चाहिए, मैक्सिमम नौ सौ होनी चाहिए। तो इसमें सात सौ सत्तावन है, यानी थोड़ी सी ज़्यादा ठीक ही है। तो मिनिमम सात सौ पचास होनी चाहिए, उससे कम नहीं होनी चाहिए। तो इसमें सात सौ सत्तावन ही है प्रपोज। पॉपुलेशन अगर देखें तो मिनिमम छः हज़ार छः सौ तैंतालीस लोग होने चाहिए, मैक्सिमम सात हज़ार नौ सौ बहत्तर लोग होने चाहिए। तो इसमें छः हज़ार सात सौ दस लोग हैं, तो यूनिट है तेरह सौ बयालीस। तो ये हो गया अपना, मैंने यूनिट आपको बता दी। और आपका क्या रह गया, ये थोड़ा हाई उसके अंदर है। हाँ, आपको अगर स्टिल्ट पार्किंग में देखना है तो स्टिल्ट स्कूटर पार्किंग डिटेल है कि टावर ए में है एक सौ नौ पार्किंग मिलेंगी, टावर बी में एक सौ तेरह मिलेंगी, टावर सी में एक सौ बारह मिलेंगी, टावर डी में एक सौ तेरह मिलेंगी। तो ये टू व्हीलर पार्किंग है छः सौ अड़तीस आपको जो स्टिल्ट में मिलेंगे। स्टिल्ट स्कूटर पार्किंग डिटेल है ये, ठीक है। उसके बाद ये स्टिल्ट की पार्किंग है कुछ, ये भी आप चेक कर लेना, गाड़ियों की है। और मेरे हिसाब से और कोई इसमें अपने हिसाब की काम की नहीं है। तो बाकी चीज़ें आपने देखनी है, डालनी है तो चैनल में बहुत सारी वीडियो हैं कि हस्बैंड वाइफ कर अप्लाई करना चाहिए, नहीं करना चाहिए, अफोर्डेबल रीसेल में है तो क्या फ्रेश में कर सकते हैं। तो बहुत सारी वीडियो आपको चैनल में देखने को मिलेंगी। तो दोस्तों वीडियो पसंद आई तो लाइक करें और शेयर करो, चैनल को जरूर सब्सक्राइब करके जाना, क्योंकि बहुत सारी चीज़ें यहाँ पे आपको देखने को मिलेंगी और मैं अफोर्डेबल में डील नहीं करता हूँ दोस्तों। ये जस्ट आपकी हेल्प के लिए ये वीडियो बनाई गई है। मेरा मेन कंसेप्ट है, हम डेवलपर को कंसल्टेंसी देते हैं जिसमें हम इन्वेस्टमेंट की अपॉर्चुनिटी लाते हैं। वो कंसेप्ट होता है लग्जरी का, जैसे कि प्लॉटिंग हो गया, हाई राइज का हो गया, तो उस तरह की, लेकिन अफोर्डेबल में डील नहीं करते। तो अफोर्डेबल के रिगार्डिंग कॉल मत कीजिए। अगर आप कुछ कंसल्टेंसी चाहते हैं तो गूगल फॉर्म फिल करके अपनी अपॉइंटमेंट फिक्स कर सकते हैं। तो दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.